Hello everyone, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है फ्राइडे के दिन का और अभी सुबह के इस वक्त सात बजे हुए हैं। तो मैं यहाँ पर अभी इस टाइम पे पानी पी रही हूँ, जो कि मैं सुबह उठते ही पीती हूँ, लेकिन आज मुझे थोड़ा सा लेट हो गया था तो जल्दी जल्दी के चक्कर में मैं पानी वगैरह कुछ भी नहीं पी। बच्चों को स्कूल जाना था तो उनके लिए टिफ़िन वगैरह बनाने लगी ना, तो इसीलिए मैं पानी नहीं पी पाई थी और समय ही नहीं मिला। सुबह सुबह इतनी ज़्यादा जल्दबाजी हो जाती है कभी-कभी, अगर थोड़ा सा भी लेट हो जाता है ना सुबह उठने में तो काफ़ी ज़्यादा हड़बड़ी मच जाती है और जल्दी जल्दी में फिर सारे काम हो जाते हैं। तो थोड़ी बहुत जो तैयारी मैं करके रखती हूँ ना, उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम रहता है कि मेरी थोड़ी सी तैयारी रहती है तो फिर मैं जल्दी से अपना काम कर लेती हूँ। बच्चों को टिफ़िन वगैरह बना के दिया मैंने और जैसे ही बच्चे चले गए उसके बाद अब मैं इस टाइम पे फ्री हो गई हूँ। तो सबसे पहले आराम से बैठ कर के पानी पी लूँगी और जब तक मैं ये सुबह का पानी नहीं पीती हूँ ना तो मुझे बहुत बेचैनी सी होती है। मुझे ऐसा लगता है बहुत मैं आलस आलस सा आ रहा है, ऐसा लगता है मुझे। तो इस वजह से मैं ये गर्म पानी ज़रूर लेती हूँ और मुझे इसकी आदत सी हो गई है। फिर चाहे उठने के तुरंत बाद अगर मैं ना भी पीऊँ तो जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं आराम से बैठ कर के और फिर ये पानी लेती हूँ। तो यहाँ पे पानी पीने के बाद अब मेरे सारे काम शुरू होंगे। सबसे पहले मैं कपड़े वगैरह ठीक करूँगी। यहाँ पर इस वाले रूम में काफ़ी सारे कपड़े रखे हुए थे। रात में सोने से पहले मैं यहाँ पर भी कुछ कपड़े डाल देती हूँ। इस रूम में भी एक चेयर रखी रहती है, उसमें भी थोड़े बहुत कपड़े डाल देती हूँ। और सुबह वो चेयर मैंने बाहर की है तो कपड़े यहाँ पे बेड के ऊपर मैंने रख दिए थे सुबह सुबह। और अब मैं इन सबको समेट लेती हूँ और सारी चादरें वगैरह सब कुछ घड़ी करके और मैं रख दूँगी इसके अंदर। तो बस यहाँ का साफ़ सफाई करते हुए और फिर मैं दूसरे वाले रूम में जाऊँगी। अभी मैं यहाँ पे बैठी थी ना तो इस वाले रूम को सही कर दूँगी, इसके बाद फिर आगे की तरफ जाऊँगी तो उधर साइड की सफाई होगी। तो बस सुबह का यही काम है। और कपड़े इतने ज़्यादा हो जाते हैं ना कि हर जगह कपड़े ही नज़र आते हैं इस टाइम पे भी। वैसे तो डेली का ही रहता है, कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। और जो बिस्तर पे पड़े रहते हैं ना चादरें वगैरह, वो सब भी समेटना, तो ये सारा काम हो गया है। और मम्मी हमारी बैठी हैं बाहर, सुबह ये घूम कर के आई हैं, बाहर वॉक करने जाती हैं डेली। और उसके बाद फिर आने के बाद ना बालकनी में बैठ जाती हैं। उनको बालकनी में बैठना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ से ना सब कोई आते जाते दिखते रहते हैं ना, तो मम्मी यहाँ पे बालकनी में बैठती हैं।
तो बस यहाँ पे अब मैं कर लेती हूँ सफाई। और ये जो बालकनी है ना छोटी वाली हमारी, जहाँ पे मम्मी बैठी हैं, तो वहाँ पर चिड़िया ना हरी हरी घास लेकर के आती है शायद घोंसला बनाने के लिए, और वो घोंसला नहीं बना पाती, पता नहीं क्या है, लेकिन वो सारी घास जो है ना नीचे गिर जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मैं उसको डेली साफ़ करती हूँ और वो डेली वहाँ पे मतलब घास पड़ी रहती है, पता नहीं चलता क्योंकि हम लोग ज़्यादातर इस बालकनी में रहते नहीं। अभी जैसे मम्मी सुबह ही बैठी हैं, इसके बाद फिर अंदर आ जाएंगे ना तो वो दिन भर वहाँ पे पता नहीं क्या करती है चिड़िया। घोंसला बनाती है लेकिन घोंसला बन नहीं पाता है, नीचे बहुत सारी घास पड़ी रहती है। तो वही उसको मुझे समेटना पड़ता है क्योंकि जब मैं पानी से साफ़ करती हूँ बालकनी तो वहाँ पे जाता नहीं है, सारा कुछ साफ़ सफाई करके और फिर मैंने वहाँ पे डाल दिया पानी। और ये काम ना डेली का ही रहता है, डेली मैं देखती हूँ, डेली फिर हरी हरी घास वहाँ पे लगी पड़ी रहती है नीचे फर्श में। तो चलिए साफ़ सफाई का काम स्टार्ट हो गया मेरा। और वही बस सुबह का तो यही काम रहता है, झाड़ू पोछा ज़रूरी काम यही है। और जल्दी जल्दी ही मेरा सारा काम होता है। सबसे पहले मैंने बाहर वाली बालकनी को ही साफ़ किया है और फिर ना यहाँ पे अब मैं आ जाती हूँ तो पोछा वगैरह मारने के बाद यहाँ पे थोड़ा झाड़ू से साफ़ करूँगी। वैसे तो मैं पानी ही डाल देती थी, झाड़ू का यूज़ नहीं करती थी, झाड़ू मैंने साइड में रख दिया था। और अभी मैंने यहाँ पे देखा क्योंकि कंटिन्यू बारिश हो रही ना काफ़ी दिन से, तो यहाँ पे चिकनाई जमा होने लगी है। थोड़ा सा मुझे डर लगता है आने जाने में कहीं पैर स्लिप ना हो जाए। तो बालकनी का जो सबसे किनारा वाला एरिया है ना, जहाँ से पानी निकलता है नीचे की तरफ, वहाँ पे बहुत ज़्यादा चिकनाई जमा होने लगी है। तो मैं यहाँ पे झाड़ू से साफ़ कर दे रही हूँ। बस ऐसे झाड़ू मार देंगे तो ये थोड़ा सा ठीक हो जाएगा। वैसे अभी तो बारिश हो रही है तो बारिश के टाइम पे ज़्यादा धुलने की ज़रूरत पड़ती नहीं है क्योंकि धूल डस्ट बिल्कुल भी नहीं रहती है। लेकिन थोड़ी बहुत मिट्टी वगैरह, जैसे कि मिट्टी या ऊपर में कबूतर बैठता है ना तो नीचे गंदगी कर देता है, तो इसलिए मुझे डेली साफ़ करना होता है ये बालकनी। और आते जाते रास्ते में ही गंदा रहता है तो फिर मन नहीं मानता है, इस वजह से मैं बालकनी साफ़ कर लूँगी। और मेरा सुबह का जितना भी साफ़ सफाई का काम होता है वो हो चुका है। डेली का इतना ही काम रहता है, चारों तरफ धुलना और घर में पोछा मारना। और जो घर का मेन गेट है ना, वहाँ पे भी मैं एक दो बाल्टी पानी डाल देती हूँ, तो वहाँ भी अभी सफाई हो गई है। सीढ़ी भी अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो सारा काम करने के बाद फिर मैं आ गई हूँ नहा करके और अब मैं कर लेती हूँ पूजा। इसके बाद फिर से मुझे रोटियाँ बनानी है, नाश्ता बनाना है, मतलब सब्ज़ी तो मेरी बनी हुई है, रोटी मैं बनाऊँगी, पराठे वगैरह। और अभी मैं पहले पूजा कर लेती हूँ। और आज है नाग पंचमी, तो ये सावन का पहला त्यौहार होता है। मतलब वैसे तो जिस दिन से सावन लगता है उस दिन से ही त्यौहार स्टार्ट हो जाता है, लेकिन हमारे यहाँ पर बोला जाता है कि जो त्यौहार की शुरुआत है ना वो आज से होती है, नाग पंचमी के दिन से ही। तो ये सावन का एक तरह से पहला त्यौहार है। तो बस यहाँ पे मैंने पूजा कर ली है और इसके बाद फिर से मैं आ जाती हूँ किचन में।
और फिर से वही सबके लिए फिर से मैं अभी यहाँ पे रोटी और पराठे बना दूँगी। तो सब में अभी हम तीन लोग ही हैं, मैं, हस्बैंड और सासू माँ। बच्चे तो स्कूल चले गए हैं, तो बस फटाफट से ये काम अभी मैं कर लेती हूँ। और मंदिर में जाने का सोची थी लेकिन नहीं जा पाई, क्योंकि ना जब घर से बाहर जाना होता है तो सुबह सुबह थोड़ा सा ज़्यादा समय चाहिए होता है और सुबह इतने सारे काम होते हैं ना कि बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पाता है। तो घर में ही मैंने पूजा कर ली है, मैं मंदिर नहीं जा पाई। देखती हूँ किसी दिन फिर जो सावन का सोमवार आता है ना उस दिन फिर जाऊँगी, आज तो नहीं हो पाया। और एक तो ये भी होता है ना, अगर पहले से कोई चीज़ प्लान करके रखो तो फिर आसान होता है वो काम करना, लेकिन मेरी कोई प्लानिंग भी नहीं। तो देखिए यहाँ पे अब सारा काम मेरा हो चुका है और नाश्ता बन गया है, सबको नाश्ता मैंने दे दिया है। और चाय नाश्ता करने के बाद ना फिर सुबह ही होने लगी थी बारिश बहुत ज़ोरों की। तो ऐसा बोला जाता है कि कोई भी अगर त्यौहार होता है ना उस दिन बारिश होती है तो अच्छा लगता है कि हाँ आज ये सावन का त्यौहार है और आज बारिश हो रही है। बारिश होने के बाद अभी थोड़ा सा बारिश बंद हो गई है, हल्की हल्की सी धूप भी निकल आई है। इस टाइम पे ऐसी बारिश हो रही है। तो मैंने सारे कपड़े डाल दिए और इसके बाद लंच का काम हुआ। और फिर यहाँ पर अभी शाम का टाइम है, शाम के लगभग अभी छः बजे हुए हैं। और एक घंटे पहले ही मैंने मूंग की दाल भिगोई थी। तो ये मूंग की दाल है हरी वाली और छिलके वाली दाल है। तो मूंग की दाल जब भी मैं लेती हूँ छिलके वाली ही लेती हूँ। और आज मैं इसके पकौड़े बनाने वाली हूँ। मूंग की दाल के मंगौड़े बोलते हैं इसको। और आज कहते हैं ना सावन का पहला त्यौहार तो कुछ न कुछ बनाना चाहिए, ऐसा मानते हैं पुराने लोग। तो सासू माँ बोली थी आज कुछ बना लेना, चाहे कुछ भी बनाओ, फ्राइड चीज़ कुछ भी, जैसे पूड़ियाँ ही बना लो, लेकिन कहते हैं आज के दिन ऐसे फ्राइड कुछ बनाना चाहिए। तो इसलिए ये यहाँ पे मैंने मूंग की दाल भिगो करके रखी थी। और मूंग की दाल बहुत जल्दी भीग जाती है, फूल जाती है, लगभग एक घंटे में ये फूल चुका था। तो इसका मैंने छिलका निकाल करके और धुल लिया अच्छे से। और धुलने के बाद अब इसको पीस लेंगे और इसके बाद फिर बनाएंगे मंगोड़े। और इसमें मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च भी साथ में पीस लिया है। तो बस यहाँ पे मूंग दाल के मंगोड़े बनाने के लिए जो दाल है ना वो मैंने रेडी कर ली है। और अब इसमें मिलाएंगे और भी कुछ चीज़ें। तो इसमें मसाले वगैरह मिलाएंगे थोड़ा बहुत, जैसे जो भी मसाले पसंद हो। मैं ज़्यादा तो नहीं मिलाती हूँ मसाले, बस वही जो मैं घर पे बनाई हूँ ना, कल मैंने बनाया था मसाले, आपने देखा होगा वीडियो में। गरम मसाला जो मैं बना के रखी हूँ वही यूज़ करती हूँ। तो दो से तीन चम्मच गरम मसाला, हल्दी पाउडर और नमक, बस इतना ही इसमें डालेंगे। साथ ही इसमें हरी मिर्च, अदरक, लहसुन वैसे भी डला हुआ है, पीस पीस करके मैंने डाला है। और यहाँ पे मैंने लौकी ले ली है, लौकी को मैंने कद्दूकस कर लिया है थोड़ी सी।
तो कद्दूकस की हुई लौकी इसमें डाल करके बनाएंगे ना तो ये मंगोड़े बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं। तो लौकी को मैंने कद्दूकस कर लिया है और उसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसको अलग कर देंगे, पानी निचोड़ करके और फिर इसमें लौकी ऐड करेंगे, क्योंकि मूंग की दाल वैसे भी थोड़ी गीली सी रहती है और अगर ये पानी के साथ डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, तो फिर बनाने में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे मैंने पानी निकाल करके इसको डाल दिया है और एक तरफ रख दिए कढ़ाई गर्म होने के लिए। तो कढ़ाई गर्म हो जाएगी, उसमें पानी है अभी, जब तक इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मंगोड़े या पकौड़े कुछ भी बनाओ ना तो उसको अच्छे से फेंट लो, जो भी बैटर है ना इसको अच्छे से फेंट लिया जाए तो वो सॉफ्ट बनते हैं और खाने में भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, फेंट लिया है। और फेंटने के बाद फिर यहाँ पर अब ऑयल गर्म हो गया है तो अब मैं इसके मंगोड़े बना लेती हूँ। तो जैसे हम वड़ा बनाते हैं ना उड़द दाल के, बिल्कुल वैसे ही बनाना है, बस वड़े में होल होता है, इसमें होल नहीं किया जाता। और इस तरीके से मैं एक हाथ से ही इसको बना रही हूँ। थोड़ा सा चपटा कर देना है, अंगूठे की हेल्प से इसको प्रेस कर देना है तो ये चपटा हो जाएगा। और गरम तेल में मैं इसको डालती जा रही थी। और इसको फ्राई करने के लिए मैंने सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में ही कोई भी पकौड़े आप फ्राई करते हैं ना तो वो ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर अब मैं गर्मा गर्म मंगोड़े फ्राई कर ले रही हूँ। और मूंग दाल के मंगोड़े जब आप बनाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कड़े लगते हैं खाने में। जब आप खाते हो ना तो कुरकुरे तो अच्छे तो लगते हैं, लेकिन इस तरीके से आप इसमें कुछ भी डाल करके बनाएंगे, जैसे लौकी कद्दूकस करके आप डालते हैं या फिर प्याज भी डाल सकते हैं, इसमें प्याज भी अच्छा लगता है। तो मैं तो ज़्यादातर लौकी के साथ में ही बनाती हूँ, तो मम्मी जी को पसंद है ना, इस वजह से मैं लौकी डाल करके इसमें बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये सॉफ्ट भी रहता है, टेस्टी भी लगता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको मीडियम आंच में फ्राई कर लिया है और जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसके बाद इसको निकाल लेंगे। और बस यहाँ पे गर्मा गर्म मंगोड़े बन कर के तैयार है। और चटनी मैंने नहीं बनाई है, टमाटो केचप के साथ सब लोग खाएंगे। तो एक एक करके मैं अभी निकालती जा रही थी, सबको मैं देती जा रही थी गर्मा गर्म, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बन गया है। दाल जो है ना मैंने ज़्यादा भिगो दी थी, गलती से ज़्यादा भीग गई थी दाल, तो ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है। तो जितना सब लोग खाएंगे उतना ही मैं बनाऊंगी, बाकी जो बचेगा ना उसको मैं रख दूंगी फ्रिज में, फिर मैं बाद में बना लूँगी। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं गर्मा गर्म मंगोड़े बन कर के रेडी है।
तो गर्मा गर्म पकौड़े भी तैयार हैं और साथ ही साथ बाहर हो रही है ज़ोरों की बारिश। तो ऐसे टाइम पे अगर पकौड़े मिल जाए ना गर्मा गर्म तो मज़ा आ जाता है। बस यहाँ पे पकौड़े बनाने का, खाने का काम हो चुका है और अभी ना रात के लगभग आठ बज गए हैं ये सारा काम करते करते। और अब मैं खाना नहीं बनाऊंगी क्योंकि सबका पेट भर गया है, तो खाना अब किसी का भी खाने का मन नहीं है। तो बस और जो किचन के छोटे बड़े काम होते हैं ना, छोटे मोटे काम, वो सारे मैं कर लूँगी। दूध वगैरह उसमें मलाई निकालना, जमाना और गर्म करना, यही सारा काम है। और किचन में ऐसे छोटे मोटे बहुत सारे काम रहते हैं, तो उन सभी को व्यवस्थित करना होता है रात में सोने से पहले। और सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी काम होता है वो होता है किचन की सफाई करना। तो सारे काम व्यवस्थित करने के बाद फिर मैं किचन की सफाई करती हूँ। जो भी खाना पीना बचा हुआ है उन सबको फ्रिज में रख करके और फिर यहाँ पर किचन की सफाई करूँगी और लास्ट में सारे बर्तन मैं साफ़ कर लेती हूँ। तो बस अभी लगभग मेरा सारा काम हो गया है, रात के बज गए हैं नौ। और चलिए फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.